नमस्कार, वीकेबी की इस खास पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आइए जानते हैं अब खबरें विस्तार से। ईडी को जानकारी हाथ लगी है कि बांद्रा कुर्ला में मंत्री नवाब मलिक के परिवार का एक प्लॉट है, जिसकी कीमत लगभग 200 करोड़ रुपए है। ईडी इसकी खरीदी का हिसाब किताब लगा रही है। तो maharashtra सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग ने अपनी अंतरिम रिपोर्ट सौंप दी है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि स्थानीय निकायों में अन्य पिछड़ा वर्ग को 27% तक आरक्षण दिया जा सकता है। वहीं शिवसेना के सांसद संजय राउत ने कहा कि केंद्र सरकार से कार्रवाई की कोई अपेक्षा नहीं की जा सकती। केंद्र सरकार में कुछ लोग बदले की राजनीति में जुट गए हैं। उधर एटीएस ने बांग्लादेशी नागरिकों को अवैध तरीके से सीमा पार करवाकर उनके लिए देश में दस्तावेज तैयार करने वाले एक गिरोह का भांडाफोड़ किया। इसी बीच भाजपा नेता मोहित कंबोज भारतीय ने राज्य के पुलिस महानिदेशक और मुंबई पुलिस आयुक्त से सुरक्षा की गुहार लगाई। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप बने रहिए हमारे साथ।
maharashtra के मंत्री नवाब मलिक पर ईडी ने तेजी से शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। अब एजेंसी को यह भी पता चला है कि बांद्रा कुर्ला में उनके परिवार का एक प्लॉट भी है, जिसकी कीमत लगभग 200 करोड़ रुपए है। सूत्रों के मुताबिक मलिक के बेटे फराज की Touchwood real estate private limited में 25 फीसदी की हिस्सेदारी है और यह प्लॉट उसी से संबंधित है। ईडी ने पता लगाया है कि यह प्लॉट साल 2006 में खरीदा गया था और तीन बार में इसका भुगतान किया गया था। एजेंसी अब ट्रांजैक्शन से जुड़े लोगों से पूछताछ कर रही है। इसके अलावा टचवुड रियल एस्टेट कंपनी की बैलेंस शीट की स्क्रूटनी से यह भी पता चला है कि उसने एसोसिएट ग्रुप ऑफ कंपनीज के साथ 12.7 करोड़ रुपए का लेन देन किया। एजेंसी एसोसिएट ग्रुप की भी जांच कर रही है। maharashtra के अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री को गत सोमवार को ईडी ने हिरासत में लिया था। उन पर उन्नीस सौ तिरानवे मुंबई ब्लास्ट के मास्टरमाइंड दाऊद इब्राहिम के साथ लेन देन करने का आरोप है। इसके अलावा आरोप है कि उनका डी कंपनी से संबंध है। एजेंसी द्वारा पता लगाई गई मलिक परिवार की यह दूसरी हाई लेवल प्रॉपर्टी है। पिछले सप्ताह मलिक को अस्पताल में भर्ती कराया गया था। बताया गया था कि ईडी की कस्टडी में ही उन्हें दिक्कत हो गई थी। पीएमएलए कोर्ट ने 3 मार्च तक उन्हें रिमांड पर भेज दिया था। सूत्रों का कहना है कि रिमांड के दौरान और इस वजह से ईडी उनसे पूछताछ भी पूरी नहीं कर पाई। maharashtra सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को बताया है कि राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग ने अपनी अंतरिम रिपोर्ट सौंप दी है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि स्थानीय निकायों में अन्य पिछड़ा वर्गों को 27% तक आरक्षण दिया जा सकता है। हालांकि इसमें यह शर्त है कि आरक्षण का कुल कोटा 50% की सीमा से अधिक नहीं होगा। राज्य सरकार ने शीर्ष अदालत में दायर एक आवेदन में कहा है कि अंतरिम रिपोर्ट के आलोक में भविष्य के चुनाव को ओबीसी आरक्षण के साथ आयोजित करने की अनुमति दी जानी चाहिए।
अदालत maharashtra में स्थानीय निकायों में ओबीसी आरक्षण संबंधी याचिकाओं पर सुनवाई कर रही है। maharashtra सरकार की ओर से पेश वकील सचिन पाटिल ने कहा कि न्यायालय के पूर्व के आदेश के अनुसार उन्होंने आयोग के समक्ष डेटा पेश किया है। पाटिल ने कहा कि आयोग ने अपनी अंतरिम रिपोर्ट सौंप दी है, जिसमें कहा गया है कि ओबीसी को 27 प्रतिशत तक आरक्षण दिया जा सकता है, लेकिन यह सीमा 50 प्रतिशत के कुल कोटा के आंकड़े को पार नहीं करनी चाहिए। यह मामला न्यायमूर्ति ए एम खानविलकर और न्यायमूर्ति सी टी कुमार की पीठ के समक्ष सुनवाई के लिए आया था। पीठ ने मामले की अगली सुनवाई के लिए सुप्रीम कोर्ट ने 2 मार्च की तारीख दी है। बता दें कि ओबीसी आरक्षण को लेकर प्रदेश में काफी लंबे समय से राजनीतिक बवाल मचा हुआ है। शिवसेना के सांसद संजय राउत ने केंद्र सरकार पर जोरदार हमला बोला है। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार से कार्रवाई की कोई अपेक्षा नहीं की जा सकती। केंद्र सरकार में कुछ लोग बदले की राजनीति में जुटे हुए हैं। खासतौर पर maharashtra और पश्चिम बंगाल में बदले की कार्रवाई शुरू है। उसमें भी maharashtra में इसका प्रमाण ज़्यादा है। जो कीचड़ फेंका जा रहा है उसमें उनके हाथ कितने गंदे हैं, यही देश को पता चलना चाहिए। इसलिए प्रधानमंत्री कार्यालय में मैंने कुछ सबूत दिए हैं। maharashtra की जांच एजेंसी तो अपना काम करेगी, लेकिन केंद्र की जांच एजेंसी क्या कर रही है यह भी पता चलना चाहिए। राउत ने कहा कि सिर्फ केंद्र सरकार के पास में ही जांच एजेंसी नहीं है, maharashtra में भी है। संजय राउत ने कहा कि बीजेपी के कुछ नेताओं के साथ मिलकर maharashtra में केंद्रीय जांच एजेंसियां एक क्रिमिनल सिंडिकेट चला रही है। इस बात की भी जानकारी मैंने प्रधानमंत्री कार्यालय को बतौर सांसद और एक शिवसेना नेता के रूप में भी दी है। ऐसी जानकारी मैं उन्हें आगे भी देता रहूंगा। राउत ने कहा कि आईपीएस रश्मि शुक्ला के फोन टैपिंग मामले में भी जांच के बाद कई लोगों के नाम सामने आएंगे, जिनके इशारे पर यह फोन टैपिंग की गई थी। महाविकास आघाड़ी के कई नेताओं के फोन टैप किए गए थे। आखिर इसके जरिए रश्मि शुक्ला और उनके आकाओं की क्या मंशा थी, यह भी धीरे-धीरे जनता को पता चलेगा। एटीएस ने बांग्लादेशी नागरिकों को अवैध तरीके से सीमा पार कराकर उनके लिए देश में दस्तावेज तैयार करने वाले एक गिरोह का भंडाफोड़ किया है। मामले में पुलिस ने तीन बांग्लादेशियों समेत चार लोगों को दबोचा है। पकड़े गए लोगों में एक सत्रह साल की नाबालिग लड़की भी शामिल है। एटीएस के एक अधिकारी ने बताया कि आरोपी बांग्लादेश और पश्चिम बंगाल की सीमा पर ऐसी जगह से दाखिल होते हैं जहां बाढ़ नहीं लगी है या अंधेरे का फायदा उठाकर लोगों को तार काटकर देश में लाया जाता है। गिरोह से जुड़े लोग पश्चिम बंगाल के 24 परगना के बानगांव आधार केंद्र पर तुरंत नया आधार कार्ड तैयार करवा लेते थे। इसी आधार कार्ड की मदद से बांग्लादेशी घुसपैठियों को मुंबई समेत देश के दूसरे शहरों में भेज दिया जाता है। यहाँ गिरोह से जुड़े लोग घुसपैठिए के जन्म प्रमाण पत्र, स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट जैसे दस्तावेज तैयार कर देते थे, जिसके बाद आरोपी पासपोर्ट भी बनवा लेते थे। एटीएस ने काजल शेख नाम की एक महिला को गिरफ्तार किया है, जिसने फर्जी कागजात के आधार पर मुंबई में अपना पासपोर्ट तैयार करवा लिया था। मुंबई में रहने वाले संतोष वारने नाम के आरोपी को भी एटीएस ने दबोचा है, जो पिछले दस सालों से पासपोर्ट एजेंट के तौर पर काम कर रहा था। वह घुसपैठियों को फर्जी दस्तावेज मुहैया कराता था। पुलिस ने उसके पास से जन्म प्रमाण पत्र की सौ खाली प्रतियां बरामद की है।
भाजपा नेता मोहित कंबोज भारतीय ने राज्य के पुलिस महानिदेशक और मुंबई पुलिस आयुक्त से सुरक्षा की गुहार लगाई है। कंबोज की मांग का समर्थन करते हुए विधान परिषद में विपक्ष के नेता प्रवीण दरेकर सहित भाजपा के सात विधायकों और सांसद मनोज कोटक ने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और गृहमंत्री दिलीप वलसे पाटिल को पत्र लिखकर मोहित कंबोज को सुरक्षा मुहैया कराने की मांग की है। कंबोज ने सोशल मीडिया पर लिखा कि मुंबई पुलिस को मुझे सुरक्षा मुहैया करानी चाहिए। मैं पिछले पाँच महीनों में कई बार इसकी मांग कर चुका हूँ, लेकिन कोई जवाब नहीं दिया गया। कंबोज ने लिखा है कि साल 2012 से मुझे सुरक्षा मिली हुई थी, लेकिन साल 2020 में इसे हटा लिया गया। पुलिस को इस पर विचार करना चाहिए। अगर मुझे कुछ हो गया तो इसका जिम्मेदार कौन होगा? कंबोज की मांग के बाद विधानसभा में विपक्ष के नेता प्रवीण दरेकर, विधायक प्रसाद लाड, अतुल भातखलकर, कैप्टन आर तमिल सेल्वन, राम सातपुते, मनीषा चौधरी, सचिन कल्याण शेट्टी के अलावा भाजपा सांसद मनोज कोटक ने भी मुख्यमंत्री और गृहमंत्री को पत्र लिखकर कंबोज को तुरंत सुरक्षा देने की मांग की है। दरेकर ने अपने पत्र में लिखा है कि मोहित कंबोज भारतीय पिछले कुछ दिनों से सत्ताधारी पार्टी के नेताओं के खिलाफ बयान दे रहे हैं, इसलिए उनकी जान को खतरा है। साल 2020 में उन्हें दी गई सुरक्षा पुलिस ने हटा ली है।
देश की प्रमुख एफएमसीजी का dairy company Parag milk foods limited ने गोवर्धन ब्रांड के गाय के दूध की कीमत में दो रुपए प्रति लीटर बढ़ोतरी की घोषणा की है। तो सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट किया है कि गर्भावस्था के दौरान अगर कोई महिला ससुराल के बजाय अपने माता-पिता के साथ रहती है तो यह तलाक का आधार नहीं हो सकता। वहीं दुखद खबर यह है कि माइक्रोसॉफ्ट के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सत्य नडेला के बेटे जय नडेला की एक गंभीर बीमारी के बाद मौत हो गई। जय नडेला की उम्र 26 साल की थी। उधर राजनीतिक दृष्टि से देखा जाए तो पंजाब विधानसभा का सीधा असर राज्यसभा पर पड़ेगा। पंजाब से राज्यसभा के लिए सात सदस्य चुने जाते हैं। मौजूदा राज्यसभा सदस्यों का कार्यकाल अप्रैल और जुलाई 2022 में समाप्त हो रहा है। इसी बीच यूक्रेन में भारतीय दूतावास की ओर से एडवाइजरी जारी की गई है। कहा गया है कि सभी भारतीय आज ही यूक्रेन की राजधानी को हर हाल में छोड़ दें। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
महंगाई का एक और तड़का लगा है। अमूल के बाद गोवर्धन का दूध भी महंगा हो गया है। देश की प्रमुख FMCG dairy company Parag milk foods limited ने गोवर्धन ब्रांड के गाय के दूध की कीमत में दो रुपये प्रति लीटर बढ़ोतरी की घोषणा की है। यह बढ़ोतरी आज से लागू हो गई है। इस बढ़ोतरी के बाद गोवर्धन गोल्ड मिल्क की कीमत अड़तालीस रुपए से बढ़कर पचास रुपए हो गई है। इसी तरह गोवर्धन फ्रेश की कीमत छियालीस रुपए से अड़तालीस रुपए तक पहुंच गई है। कंपनी के चेयरमैन देवेंद्र शाह ने कहा कि करीब तीन साल के बाद कीमतों में बढ़ोतरी की गई।
एनर्जी, पैकेजिंग, लॉजिस्टिक और पशु चारे की कीमतों में भारी बढ़ोतरी से कंपनी के पास दूध की कीमतें बढ़ाने के अलावा कोई चारा नहीं था। उन्होंने कहा कि दूध की कीमतें दो रुपए प्रति लीटर बढ़ाई गई हैं। साथ ही ट्रेड डिस्काउंट और दूसरी लागत में भी कटौती की गई है। इससे पहले अमूल दूध की कीमत भी आज से महँगी हो गई है। अमूल ब्रांड का संचालन करने वाली सहकारी कंपनी गुजरात सहकारी दुग्ध विपणन महासंघ ने एक बयान में इसकी घोषणा की। कंपनी ने कहा कि बिजली, पैकेजिंग, लॉजिस्टिक और पशु चारे की लागत बढ़ने से उसके लिए कीमत बढ़ाने के अलावा कोई चारा नहीं था। मदर डेयरी ने भी दूध की कीमत बढ़ाने का संकेत दिया। कंपनी के प्रवक्ता ने कहा कि हम स्थिति पर नजर बनाए हुए हैं, क्योंकि इनपुट कॉस्ट में भारी बढ़ोतरी हुई है। स्थिति को देखते हुए इस बारे में हम फैसला करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट किया कि गर्भावस्था के दौरान अगर कोई महिला ससुराल के बजाय अपने माता पिता के साथ रहती है तो वह तलाक का आधार नहीं हो सकता। इसे उसका पति क्रूरता की श्रेणी में नहीं रख सकता। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस के एम जोसेफ और ऋषिकेश रॉय की बेंच ने यह फैसला सुनाया है। मामला तमिलनाडु का है। याचिकाकर्ता का विवाह 1999 में हुआ। गर्भवती होने पर उसकी पत्नी अपने माता पिता के पास चली गई। वहाँ उसके बच्चे का जन्म अगस्त 2000 में हुआ। इसी बीच फरवरी 2001 में उसके पिता का निधन हो गया। इस कारण वह कुछ अधिक समय तक ससुराल वापस नहीं लौट सकी। इसी आधार पर परिवार ने न्यायालय में तलाक के लिए याचिका लगा दी। साथ ही अक्टूबर 2001 में दूसरी शादी भी कर ली। परिवार न्यायालय ने 2004 में उसका तलाक मंजूर किया, लेकिन मद्रास हाई कोर्ट ने पत्नी की अपील पर सुनवाई करते हुए इस फैसले को पलट दिया। इसके बाद पति ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई थी। शीर्ष अदालत ने कहा कि यह बहुत स्पष्ट है कि याचिकाकर्ता की पत्नी गर्भवती थी, इसीलिए वह अपने माता पिता के घर चली गई। इसमें किसी को क्यों परेशानी होनी चाहिए? महज इसी आधार पर मामला तलाक के लिए अदालत में कैसे लिया जा सकता है? हालाँकि अदालत ने इस दंपति के तलाक को भी इस आधार पर मंजूरी दे दी कि दोनों का विवाह संबंध अब मृतप्राय हो चुका है। दोनों 22 साल से अधिक समय से अलग रह रहे हैं। अदालत ने इस फैसले के साथ ही याचिकाकर्ता के से कहा कि वह पूर्व पत्नी को 20 लाख रुपए का मुआवजा अदा करे। दुनिया की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनियों में से एक माइक्रोसॉफ्ट के chief executive officer Satya Nadella और उनकी पत्नी अनु के बेटे जैन नडेला की एक गंभीर बीमारी के बाद मौत हो गई। जैन नडेला की उम्र 26 साल की थी। जैन जन्म से ही सेरेब्रल पॉल्सी नामक गंभीर बीमारी के शिकार थे। सत्य नडेला माइक्रोसॉफ्ट में सीईओ पद पर 2014 से बने हुए हैं। नडेला ने डिसेबिलिटी से पीड़ित यूजर्स को बेहतर सेवा देने के लिए डिजाइनिंग प्रोडक्ट्स पर जोर दिया था। उन्होंने कहा कि उन्होंने बेटे जैन के पालन पोषण और सहयोग देते हुए काफी कुछ सीखा है। पिछले साल चिल्ड्रंस हॉस्पिटल में नडेला के साथ मिलकर Seattle Children's Center for Integrative Brain Research के भाग के रूप में Jain Nadella endowed chair in paediatric neurosciences की स्थापना की थी। चिल्ड्रन हॉस्पिटल के सीईओ जेफ स्पेरिंग ने अपने बोर्ड को भेजे मैसेज में कहा कि जैन को संगीत की अच्छी समझ उसकी उज्जवल मुस्कान और अपने परिवार और अपने प्रियजनों को उनके द्वारा दी गई खुशी के लिए याद रखा जाएगा। इस मैसेज को माइक्रोसॉफ्ट के एग्जीक्यूटिव्स के साथ शेयर किया गया। सेरेब्रल पॉल्सी एक न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है, जिससे बच्चों की शारीरिक गति, चलने फिरने की क्षमता को प्रभावित करता है। वर्ष 2017 में सत्या नडेला की ओर से लिखी गई थी, जिसमें सेरेब्रल पॉल्सी से जूझ रहे अपने बेटे से जुड़ी कई बातों का जिक्र किया था। पंजाब विधानसभा का सीधा असर राज्यसभा पर पड़ेगा। पंजाब से राज्यसभा के लिए सात सदस्य चुने जाते हैं। मौजूदा राज्यसभा सदस्यों का कार्यकाल अप्रैल और जुलाई 2022 में समाप्त हो रहा है। अगर मौजूदा सदस्यों की बात करें तो कांग्रेस और शिरोमणि अकाली दल से तीन तीन और भाजपा से एक राज्यसभा सदस्य हैं। जिन राज्यसभा सदस्यों का कार्यकाल अप्रैल में समाप्त हो रहा है, उनमें कांग्रेस के प्रताप सिंह बाजवा, शमशेर सिंह दुल्लो, अकाली दल के सुखदेव सिंह ढिंडसा और भाजपा की श्वेता मलिक शामिल है। इसी तरह कांग्रेस की राज्यसभा सदस्य अंबिका सोनी और अकाली दल के नरेश गुजराल और बलविंदर सिंह भुंदर का कार्यकाल जुलाई में खत्म हो जाएगा। ये सभी सदस्य 2016 के चुनाव के दौरान राज्य में श्वेत भाजपा सरकार के दौरान चुने गए थे। उस समय श्वेत भाजपा गठबंधन के पास 70 सीटें थीं, कांग्रेस के पास चवालीस सीटें थीं और तीन निर्दलीय विधायक थे। राज्यसभा सदस्य का कार्यकाल छह साल का होता है। कांग्रेस की नजर इस बात पर टिकी है कि वह अपने सीनियर नेताओं को पंजाब के रास्ते राज्यसभा में लेकर जाएं। कमोबेश अकाली दल भी इस कोशिश में है कि उनके ज्यादा सदस्य राज्यसभा में हो। इसके पीछे इन दलों की सोच है कि वह केंद्र की राजनीति को प्रभावित कर सकते हैं। आम आदमी पार्टी के नेताओं और राजनीतिक जानकारों का भी मानना है कि राज्यसभा चुनाव में आप इस बार पंजाब में खाता खोल सकती हैं। युद्धग्रस्त यूक्रेन में फंसे छात्रों और नागरिकों को वापस लाने के भारत के प्रयासों के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से मुलाकात की और उन्हें मौजूदा स्थिति और सरकार द्वारा उठाए जा रहे कदमों से अवगत करवाया। इससे पहले पीएम मोदी ने यूक्रेन संकट पर कल दूसरी बार उच्च स्तरीय बैठक की अध्यक्षता करते हुए कहा था कि पूरी सरकारी मशीनरी यह सुनिश्चित करने के लिए चौबीसों घंटे काम कर रही है कि यूक्रेन में फंसे सभी भारतीय सुरक्षित रहें। इसी बीच केंद्र सरकार ने संघर्षग्रस्त यूक्रेन से फंसे छात्रों और नागरिकों को वापस लाने के लिए ऑपरेशन गंगा शुरू किया। ऑपरेशन गंगा मिशन के तहत एयर इंडिया द्वारा विशेष उड़ानें संचालित की जा रही हैं। केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी, ज्योतिरादित्य सिंधिया, किरेन रिजिजू और सेवानिवृत्त जनरल वीके सिंह सहित विशेष दूत यूक्रेन में चल रहे रूसी सैन्य अभियानों के बीच फंसे भारतीयों की निकासी के समन्वय के लिए यूक्रेन के पड़ोसी देशों की यात्रा करेंगे। इसी बीच यूक्रेन की राजधानी कीव में रह रहे भारतीय नागरिकों के लिए बड़ा अलर्ट जारी किया गया। यूक्रेन में भारतीय दूतावास की ओर से एडवाइजरी जारी की गई। कहा गया कि सभी भारतीय आज ही यूक्रेन की राजधानी को हर हाल में छोड़ दें। वे कीव से निकालने के लिए ट्रेन, बस या किसी भी चीज का सहारा लें।
रूसी सेना का विशाल काफिला यूक्रेन की राजधानी कीव की ओर बढ़ रहा है। यह काफिला चौसठ किलोमीटर लंबा बताया गया है। तो संयुक्त राज्य अमेरिका ने संयुक्त राष्ट्र में रूसी मिशन के 12 सदस्यों को निष्कासित करने की घोषणा की। अमेरिका ने उन पर जासूसी का आरोप लगाया है। वहीं रूस के सैन्य हमलों के बीच यूक्रेन से निकल रहे भारतीयों के पड़ोसी देश पोलैंड का बड़ा सहारा मिल रहा है। पोलैंड में उनके रहने, खाने और अन्य जरूरी सुविधाएं मुहैया करवाई जा रही हैं। उधर चीन ने रूस से गेहूं खरीद पर लगे सभी प्रतिबंधों को खत्म कर दिया है। यूक्रेन युद्ध में चीन रूस का लगातार साथ दे रहा है। इसी बीच ऐसे कई वीडियो सामने आ रहे हैं जिनमें तिरंगा लगी गाड़ी देख यूक्रेनी और रूसी सैनिक गोलीबारी रोक दे रहे हैं। इतना ही नहीं, भारतीय छात्रों को रास्ता भी दिखाया जा रहा है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप बने रहिए हमारे साथ।
यूक्रेन के साथ बातचीत बेनतीजा रहने के बाद रूस ने संभवतः कीव पर बड़ा धावा बोलने की तैयारी कर ली है। रूसी सेना का विशाल काफिला यूक्रेन की राजधानी कीव की ओर बढ़ रहा है। यह काफिला चौंसठ किलोमीटर लंबा बताया गया है। कीव पहले ही कई रूसी हमलों को विफल कर चुका है। इसे देखते हुए लग रहा है कि रूस ने अब इस पर कब्जे की निर्णायक तैयारी कर ली है। यह काफिला उत्तरी कीव की ओर जा रहा है। कुछ सैन्य वाहनों में सैनिक तो कुछ में हथियार व गोला बारूद है। दूसरी तरफ यूक्रेन के ओख्तिरका शहर में रूसी सेना ने जोरदार हमला किया है। इस हमले में यूक्रेन के सैन्य बेस को निशाना बनाया गया है, जिसमें 70 से ज़्यादा यूक्रेनी सैनिकों की मौत की खबर है। रिपोर्ट के मुताबिक यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की का कहना है कि पिछले पाँच दिनों से रूस ने यूक्रेन में छप्पन रॉकेट और 113 क्रूज मिसाइलें दागी है। रूसी मिसाइलों, प्लेन और हेलीकॉप्टरों के लिए नो फ्लाई जोन पर विचार करने का वक्त आ गया है। ताज़ा जानकारी यह है कि यूक्रेन ने रूस के दो विमान मार गिराए हैं। इसमें सुखोई 35 और सुखोई 30 शामिल है। इस समय रूस भी यूक्रेन में जमकर हमले कर रहा है। वहीं यूक्रेन की सेना जवाब दे रही है। जवाबी हमले के कारण रूस की सेना कीव में अंदर तक पहुंच नहीं पा रही है। संयुक्त राज्य अमेरिका ने संयुक्त राष्ट्र में रूसी मिशन के 12 सदस्यों को निष्कासित करने की घोषणा की है। अमेरिका ने उन पर जासूसी का आरोप लगाया है। अमेरिकी मिशन ने उन लोगों का नाम नहीं लिया जिन्हें निष्कासित किया जा रहा है। यह भी नहीं बताया कि उन्हें देश छोड़ने के लिए कितने समय का समय दिया जा रहा है। बहरहाल मालूम हो कि संयुक्त राष्ट्र की राजनयिक निर्देशिका के अनुसार रूस के पास संयुक्त राष्ट्र से मान्यता प्राप्त 1900 राजनयिक है। अमेरिकी मिशन ने एक बयान में कहा कि रूसी राजनयिकों में जासूसी गतिविधियों में शामिल होकर संयुक्त राज्य में निवास के अपने विशेषाधिकारों का दुरुपयोग किया है, जो हमारी राष्ट्रीय सुरक्षा के प्रतिकूल है।
वे हमेशा ही ऐसा करते रहे हैं। हर समय यही बहाना होता है जब वे किसी व्यक्ति को गैर ग्रेटा घोषित करते हैं। यही एकमात्र स्पष्टीकरण है जो वे देते हैं। इनके निष्कासन की पुष्टि सबसे पहले अमेरिकी उपराजदूत रिचर्ड मिल्स ने की थी, जब नेबेंजिया ने सोमवार दोपहर को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद को बताया कि उन्हें रूसी मिशन के खिलाफ मेजबान देश द्वारा उठाए गए एक और शत्रुतापूर्ण कदम के बारे में सूचित किया गया है। इस निष्कासन को संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ संयुक्त राष्ट्र समझौते और राजनयिक संबंधों को नियंत्रित करने वाले वियना कन्वेंशन का घोर उल्लंघन बताया जा रहा है। रूस के सैन्य हमलों के बीच यूक्रेन से निकल रहे भारतीयों को पड़ोसी देश पोलैंड का बड़ा सहारा मिल रहा है। पोलैंड में उनके रहने खाने और अन्य जरूरी सुविधा मुहैया करवाई जा रही है। कभी भारत ने पोलैंड के सैकड़ों बच्चों को पनाह दी थी। उस वक्त खुद पोलैंड इसी रूस के हमले का शिकार हुआ था। दरअसल द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस में जर्मनी ने पोलैंड पर हमला बोल दिया। जर्मन तानाशाह हिटलर और सोवियत रूस के तानाशाह स्टालिन के बीच गठजोड़ हुआ। जर्मन अटैक के 16 दिन बाद सोवियत सेना ने भी पोलैंड पर धावा बोल दिया। दोनों देशों का पोलैंड पर कब्जा होने तक भीषण तबाही मची। हजारों सैनिक मारे गए और भारी संख्या में बच्चे अनाथ हो गए। वो बच्चे कैंपों में बेहद अमानवीय हालात में जीने को मजबूर हो गए। दो साल बाद 1941 में रूस ने इन कैंपों को भी खाली करने का फरमान जारी कर दिया। तब ब्रिटेन की वॉर कैबिनेट की मीटिंग हुई और उन विकल्पों पर विचार किया गया कि कैंपों में रह रहे पोलिश बच्चों के लिए क्या-क्या किया जा सकता है। ब्रिटिश वॉर कैबिनेट की मीटिंग में नवानगर के राजा दिग्विजय सिंह जी जडेजा भी शामिल थे। भारत पर तब अंग्रेजों की हुकूमत थी और जामनगर ब्रिटिश रियासत थी। दिग्विजय सिंह ने कैबिनेट के सामने प्रस्ताव रखा कि वो अनाथ पोलिश बच्चों की देखरेख को उत्सुक है और उन्हें नवानगर लाना चाहते हैं। अलग-अलग जत्थों में करीब हजार असहाय बच्चे भारत आए। महाराजा दिग्विजय सिंह जी ने जामनगर से 25 किलोमीटर दूर बालाचाड़ी गांव में शरण दिया। एक और जब पूरी दुनिया रूस पर प्रतिबंध लगा रही है, तब चीन ने उससे गेहूं खरीद पर लगे सभी प्रतिबंधों को खत्म कर दिया है। रूस के पुराने दोस्त चीन का मानना है कि डोनबास क्षेत्र में रूस के लोगों पर अत्याचार और नाटो और यूरोपीय संघ की ओर से सुरक्षा चिंताओं सहित कई लंबे समय से चली आ रही शिकायतों ने रूस को ट्रिगर किया। यूरोपीय संघ और नॉर्डिक देशों ने सैन्य कार्रवाई चुनने के लिए मास्को की आलोचना की है। यहाँ तक कि स्विट्जरलैंड ने भी रूस के खिलाफ प्रतिबंधों में शामिल होने के लिए अपनी ऐतिहासिक रूप में तटस्थ रवैये को छोड़ दिया है। चीन एकमात्र ऐसा देश है जिसने रूस को समर्थन की पेशकश की है। चीन ने तनाव को कम करने और वार्ता का आग्रह करते हुए कहा कि रूस और सभी देशों की वैध सुरक्षा चिंताओं को मान्यता दी जानी चाहिए।
संयुक्त राष्ट्र में चीनी दूत ने नाटो की शीत युद्ध मानसिकता की भी आलोचना की है। रूसी हमले के बीच यूक्रेन ने यूरोपीय संघ में शामिल होने के लिए आवेदन दे दिया है। इस बीच संयुक्त राष्ट्र के महासचिव एंटोनियो गुतारेस ने कहा कि रूस की ओर से अपने परमाणु दस्ते को अलर्ट पर रखना रोंगटे खड़े कर देने वाला घटनाक्रम है। बढ़ती हिंसा से बच्चों सहित आम आदमी की हो रही मौतें बिल्कुल ही अस्वीकार्य है। अब बस बहुत हो गया, यूक्रेन में चल रही लड़ाई को अब रुकना होगा। गुतारेस ने रूस से अपने सैनिकों को वापस बुलाने की अपील की है। देश में तिरंगे की ताकत क्या है, यह युद्धग्रस्त यूक्रेन से स्वदेश लौटे छात्र छात्राओं की बातों से पता लगा है। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक ऐसे कई वीडियो सामने आ रहे हैं जिनमें तिरंगा लगी गाड़ी देख यूक्रेनी और रूसी सैनिक गोलीबारी रोक दे रहे हैं। इतना ही नहीं, भारतीय छात्रों को रास्ता भी दिखाया जा रहा है। भारत लौटे छात्रों का भी कहना है कि तिरंगे की वजह से वे सुरक्षित वापस लौट सके हैं। रिपोर्ट के मुताबिक आगरा के आदित्य सिंह यूक्रेन में है। उन्होंने फोन पर अपने परिजनों को बताया कि यहाँ खाने पीने की दिक्कत है। पहले भारतीय दूतावास से संपर्क नहीं हो रहा था। संपर्क होने के बाद तीन बसों में करीब 150 छात्रों को लेकर रोमानिया के लिए निकले हैं। तिरंगा देखकर रूसी सैनिकों ने भी मदद की और रोमानिया तक पहुंचाया। यूक्रेन से लौटी छात्रा साक्षी ने बताया कि हमें यूक्रेन में पता चला कि तिरंगे का क्या महत्व है। हमें पहले ही निर्देश मिले थे कि तिरंगा साथ नहीं होगा तो किसी भी पल आप पर भी हमला हो सकता है। मैं भी तिरंगा लगाकर निकली थी, इसलिए सुरक्षित वापसी हो सकी। एयर इंडिया की फ्लाइट यूक्रेन से भारतीयों को स्वदेश लाने के मिशन में लगातार उड़ान भर रही है। अब इंडिगो, एयर इंडिया एक्सप्रेस और स्पाइस जेट भी ऑपरेशन गंगा में शामिल हो गए हैं। यूक्रेन में फंसे भारतीय छात्रों को हंगरी, रोमानिया और पोलैंड के रास्ते फ्लाइट भेजकर लाने का महाअभियान शुरू हो चुका है।
तो आज इस खास पेशकश में बस इतना ही। देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।